हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का SACHI KIRASOI में। आज मैं लेकर आई हूँ पालक और मेथी से बनने वाला बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटा एक और नाश्ते की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स और बहुत ही कम समय में बन जाता है ये नाश्ता। तो चलिए हम देख लेते हैं कैसे बनाते हैं इस नाश्ते को। तो नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर हम ले लेंगे पालक। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया बिल्कुल ताज़ी और हरी पालक लिया है हमने। और ले लेते हैं थोड़ी सी हरी मेथी। तो आज हम पालक और मेथी दोनों को मिक्स करके बनाएंगे नाश्ता। आप चाहें तो सिर्फ पालक या सिर्फ मेथी से भी ये नाश्ता बना सकते हैं। और डाल देंगे थोड़ी सी हरी धनिया इसमें। तो हरी धनिया, मेथी, पालक एक साथ ही हमने रख लिया है। तो हरी धनिया के थोड़े से हमने डंठल लिए हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ये बिल्कुल ही सॉफ्ट है। अगर थोड़ा टाइट है तो आप इसको निकाल सकते हैं। और एक साथ ही मिक्स करते हुए हमने इसको बढ़िया से दो से तीन बार धो लिया है। धोकर इसको बारीक बारीक काट लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें इसको कट कर लेना है। और इस तरीके से बनाएंगे नाश्ता, सच में बहुत ही बढ़िया और चटपटा बनता है फ्रेंड्स। आप इसको कभी भी बना सकते हैं। ना तो इसमें आलू उबालने की झंझट है, ना कुछ इसमें पकाना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस हरी सब्जियों को काट कर और आसानी से बना लेना है इस नाश्ते को। तो सारा हमने पालक, मेथी, धनिया सब काट लिया है बारीक बारीक और लगभग एक मीडियम साइज़ की आलू को ग्रेट करके लिया है। ये कच्ची आलू है, यहाँ पर बिल्कुल भी बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। तो ग्रेट करते हुए इसको हमने पानी में ही रख दिया था ताकि काली ना पड़े। निकाल कर हम इसी में मिक्स कर लेते हैं। और एक मीडियम साइज़ की प्याज को भी बारीक बारीक काट कर डालेंगे। आप चाहें तो इसको स्लाइस में भी कट कर सकते हैं फ्रेंड्स। हमने इसको बारीक बारीक ही काटा है। इसमें लगभग दो से तीन हरी मिर्च को बारीक काट कर डाल दिया है इसमें। अगर तीखा पसंद है तो आप हरी मिर्च ज़्यादा डाल सकते हैं। और डालेंगे इसमें कुछ मसाले। तो मसालों में आधा चम्मच डाला है सूखी धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच डाल देते हैं हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच डाल देते हैं काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच डालेंगे साबुत जीरा। यहाँ पर आप जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स। और हम डाल देते हैं लगभग एक चम्मच ये लाल मिर्च पाउडर।
और लगभग आधा छोटा चम्मच डाल देते हैं चाट मसाला। तो इसको पहले मिक्स कर लेते हैं। अभी हमने यहाँ पर नमक नहीं डाला है, तो पहले मिक्स करते हुए उसके बाद में हम नमक डालेंगे इसमें। तो बढ़िया हमने मसालों को मिक्स कर दिया है और अब डाल देते हैं नमक। तो नमक डालकर इसको भी बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं ताकि जो नमक है वो बढ़िया से मिक्स हो जाए। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें लगभग एक कटोरी चावल का आटा। आप यहाँ पर सूजी या गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं। चावल के आटे से बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बनेगा ये नाश्ता। अगर चावल का आटा है फ्रेंड्स तो ज़रूर डालें इसमें। और एक कटोरी ही डालेंगे यहाँ पर बेसन। तो बेसन डालते हुए इसको भी बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं इसी तरह। और अगर बेसन कम लगे फ्रेंड्स तो और थोड़ा सा डाल सकते हैं इसमें। तो इसी तरह बढ़िया से हम मिक्स कर लेते हैं। ये अभी बहुत ज़्यादा सूखा लग रहा है। और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर ध्यान देना है, पहले इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। इसको इसी तरह वैसे पहले मिक्स कर लेना है। उसके बाद जब लगे कि पानी की ज़रूरत है जब भी पानी डालना है। तो पहले बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। हमने पहले मिक्स किया इसको, उसके बाद ही थोड़ा सा पानी डाला है इसमें। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत थोड़ा सा पानी डाला है, इतना पानी बच गया है। इतने में ही बहुत ही बढ़िया परफेक्ट बिल्कुल इसका डो लग गया है। क्योंकि कोई भी हरी सा सब्जी या साग हो उसमें आ, मतलब वो पानी तो छोड़ता ही है, तो बहुत ज़्यादा पानी डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है। और हमने इसका डो लगा दिया है इसी तरीके से। और हाथों में लगाएंगे थोड़ा सा तेल, तो तेल लगाते हुए और थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर लेकर इसको हम इसकी जैसे टिक्की बनती है सेम उसी तरीके से हम बना लेंगे। यहाँ पर आप कोई भी शेप दे सकते हैं, बॉल्स की तरह बनाकर इसको फ्राई कर सकते हैं या अपनी मनपसंद कोई भी शेप दे सकते हैं। तो हमने इसको टिक्की की तरह बना लिया है और इसको साइड में रखते हुए हम रख देते हैं गैस पर फ्राई पैन। और यहाँ ध्यान देना है फ्रेंड्स कि फ्लेम को लो और मीडियम रखना है, हाई नहीं करना है। तो एक बार में जितने भी पीसेस आएंगे हमने बनाकर इसको इसमें डाल दिए हैं। बाकी हम दोबारा से इसको फिर से फ्राई करेंगे दूसरा बैच। और एक बार में जितना आया है हमने इसको डाल दिया है इसमें। और ये अगर बिल्कुल भी डीप फ्राई नहीं हो रहे हैं, अगर पूरी तरह से जो टिक्की है वो तेल में डूबी नहीं है तो ऊपर से हल्का हल्का तेल इसी तरीके से डाल सकते हैं। तो एक साइड इसको फ्राई करते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो गए हैं और हम इसको पलट देते हैं इसी तरीके से।
पलटते हुए इसको दूसरे साइड भी क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेते हैं। तो बीच में इसे छोड़ना नहीं है, लगातार इसे चलाते हुए बढ़िया क्रिस्पी होने तक और बढ़िया ब्राउन सा कलर आ जाए तब तक इसे हमें फ्राई करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कलर बहुत ही बढ़िया आया है फ्रेंड्स। और थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेते हैं। तो लगभग सात से आठ मिनट लग जाते हैं इसको फ्राई करने में। और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आया है, बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बना है ये नाश्ता। तो फ्रेंड्स आप भी ज़रूर बनाएं इस नाश्ते को। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसको निकाल कर प्लेट में रख लिया है। तो आप इसको सॉस के साथ, चटनी के साथ या सुबह शाम की चाय हो कभी भी बनाकर खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी मेरी ये नाश्ते की रेसिपी कमेंट ज़रूर करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।